नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे उत्तराखंड की खबरों पर। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने हर की पौड़ी पहुंचकर Maa Ganga की पूजा अर्चना की। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत का विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद्र अग्रवाल, राज्य मंत्री प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक, रानीपुर विधायक आदेश चौहान, ज्वालापुर विधायक सुरेश राठौर सहित अन्य लोगों ने स्वागत किया। इसके बाद गंगा सभा के आचार्य अमित शास्त्री ने मंत्रोच्चारण के साथ मुख्यमंत्री रावत से Maa Ganga की पूजा अर्चना और आरती कराई। इस दौरान मुख्यमंत्री ने Maa Ganga से कुंभ की सफलता और सभी के कल्याण की कामना भी की।
भव्य दिव्य बनाने के लिए उनका स्वागत और अभिनंदन करने का काम भी किया। हेलीकॉप्टरों से फूला फूल वर्षा की, हमें भी सौभाग्य प्राप्त हुआ।
लालकुआं विधानसभा क्षेत्र के गोलापार स्थित सुल्तान नगरी में कांग्रेस एस सी विभाग की बैठक आयोजित की गई, जिसमें पहुंचे कांग्रेस एस सी विभाग के जिला अध्यक्ष इंद्रपाल आर्य का मौजूद कार्यकर्ताओं ने फूल मालाएं पहनाकर भव्य स्वागत किया। इस मौके पर उन्होंने सभी कार्यकर्ताओं से दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में जुट जाने की अपील की। इस मौके पर इंद्रपाल आर्य ने कहा कि प्रदेश सरकार के चार साल में प्रदेश बेहाल है। उन्होंने प्रदेश सरकार को घेरते हुए कहा कि आज चार साल में विकास के नाम पर एक भी ईंट बी जे पी सरकार ने नहीं लगाई है।
देखिए, आज हम अपने क्षेत्र में गोलापार सुल्तान नगरी पहुँचे हैं और यहाँ एकजुटता के साथ सभी लोग कांग्रेस की जो मांग को लेकर के, जो अपने अपने कार्यों को जो नहीं हो पाए हैं उनको लेकर के कई चीज़ें, एक स्वागत समारोह है पहले तो यहाँ मेरा, और हमारे कांग्रेस के जो नवनियुक्त अभी अभी ब्लॉक अध्यक्ष बने हैं हमारे प्रकाश टमटा जी हमारे बीच में हैं, गोलापार चोरगलिया के, हमारे गोलापार चोरगलिया के ब्लॉक अध्यक्ष भी और यहाँ के ग्राम प्रधान जी हमारे साथ में हैं। सभी एक जुटता के साथ दो हज़ार बाईस हमारा मिशन है। और जो जो ये सरकार है आज चार साल पूरे हो गए, कोई कार्य नहीं हुए हैं।
मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत के लिए कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत कोटद्वार विधानसभा सीट छोड़ने के लिए तैयार हैं। हरक सिंह रावत का कहना है कि इस बारे में उन्होंने बी जे पी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा को भी अवगत करा दिया है। हरक सिंह रावत का कहना है कि दस मार्च को जब राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा का फोन उन्हें जानकारी देने के लिए आया कि तीरथ सिंह रावत को मुख्यमंत्री बनाया जा रहा है, तो उन्होंने उसी समय अपनी इच्छा भी जता दी थी।
देखिए, जिस दिन दस तारीख को माननीय नड्डा जी का मुझको टेलीफोन आया था कि जब तीरथ जी का मुख्यमंत्री के लिए नाम फाइनल हो गया, घोषणा हो गई, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि भाई कैसा निर्णय है, तो मैंने उनको बताया भाई साहब बहुत अच्छा निर्णय है और मेरा तो विद्यार्थी है। तो उन्होंने कहा तुम्हारा विद्यार्थी है? मैंने कहा हाँ, मैं गढ़वाल विश्वविद्यालय में पढ़ा है और मैं जब बी ए तीरथ जी कर रहे थे मैं यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर था, तो भले मिलिट्री साइंस नहीं थी, लेकिन अब विद्यार्थी हुआ, तो मैंने उस दिन उनसे जरूर निवेदन किया। मैंने कहा भाई साहब मेरा एक सुझाव है, बाकी पार्टी जो भी निर्णय करेगी, लेकिन मैंने कहा तीरथ जी को, मैंने कहा मुझे तीस साल हो गए और उत्तराखंड की और उत्तर प्रदेश की राजनीति करते हुए, तो अगर आप उचित समझे, पार्टी उचित समझे, तो कोटद्वार से तीरथ जी को लड़ा दें, और आप समझते हो कि मुझे सांसद के लिए अगर आप को लगता है कि मुझे सांसद का चुनाव लड़ाया जा सकता है, तो आप, मैंने देखिए मैंने ये पार्टी के सामने एक प्रस्ताव अपनी भावना को रख दिया है।
कैबिनेट मंत्री बंशीधर भगत ने विधि विधान और पूजा अर्चना के बाद विधानसभा भवन देहरादून स्थित अपने शासकीय कार्यालय में कार्यभार ग्रहण कर लिया है। इस मौके पर उन्हें बधाई देने वालों का तांता लगा रहा। वहीं पत्रकारों से बातचीत में बंशीधर भगत ने कहा कि नई जिम्मेदारी मिलने के बाद उस पर खरा उतरना यही उनकी कोशिश रहेगी। आपको बता दें कि तीरथ मंत्रिमंडल में बंशीधर भगत को कई विभाग दिए गए हैं, जिसमें विधायी एवं संसदीय कार्य, शहरी विकास, खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले, सूचना एवं विज्ञान प्रौद्योगिकी दिया गया है। वहीं विधानसभा देहरादून में उन्हें पूर्व कैबिनेट मंत्री मदन कौशिक का कार्यालय आवंटित किया गया है। पौड़ी जिले के खिरसू में बर्ड वॉचिंग फेस्टिवल की शुरुआत की गई, जिसमें जिलाधिकारी पौड़ी डॉक्टर विजय जोगदंडे ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की। जिलाधिकारी ने कहा कि खिरसू में पर्यटन की अपार संभावनाएं हैं, जिसमें से बर्ड वॉचिंग भी शामिल है। इसमें प्रशिक्षण लेकर यहां के स्थानीय युवा रोजगार के साधन के रूप में विकसित कर सकते हैं। वहीं जिला पर्यटन अधिकारी पौड़ी ने बताया कि सूर्य उदय से कुछ समय पहले का समय और सूर्यास्त के कुछ समय का बाद बर्ड वॉचिंग के लिए अनुकूल समय होता है।
स्कूली छात्र छात्राओं को हम लोगों ने एक वर्कशॉप के लिए आयोजित या आमंत्रित किया है। ये पाँच दिवस का कार्यशाला है। इसको पर्यटन विभाग के माध्यम से हम इसका संचालन कर रहे हैं। इसमें प्रमुख उद्देश्य ये है कि खिरसू क्षेत्र के जो भी आसपास का क्षेत्र है वहाँ पर बर्ड वॉचिंग और अन्य जो गतिविधि है पर्यटक संबंधित उसको बढ़ावा मिले। हम ये भी प्रयास कर रहे हैं कि बर्ड वॉचिंग का जो साइंटिफिक तरीका होता है वो भी बच्चों को उसकी जानकारी प्राप्त हो, ताकि भविष्य में अगर इस दिशा में कोई गतिविधि करना चाहता है स्वरोजगार की, तो वो बिल्कुल तकनीकी रूप से सीख कर उसको अपना कार्रवाई करना चाहिए।
देखिए, बर्ड वॉचिंग का अब एक बहुत अच्छा ट्रेंड चल चल गया है पूरी दुनिया में, हिंदुस्तान ही नहीं। और यहाँ पर खिरसू आपने देखा, ये बहुत जंगल वाला एरिया है और ये टाइम इसलिए भी चूज़ किया क्योंकि ये सूटेबल है जब माइग्रेटरी जो हमारी जो बर्ड्स हैं वो प्लेन से वो ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं अभी, और यहाँ आने में उनकी तादाद ज़्यादा बढ़े, अलग अलग स्पीसीज़ की बर्ड्स देखिए।
ऋषिकेश की बड़ी सब्जी मंडी में नगर निगम की टीम ने छापा मारा है। बता दें कि पॉलीथीन में सब्जियां पैक होकर आती हैं और लोगों को छोटी पॉलीथीन में पैक कर कर दी जाती हैं। इस बात की शिकायत निगम के अधिकारियों को पहुंची, तब जाकर ये छापा मारा गया। लेकिन छापे की कार्रवाई होने से पहले मंडी के विक्रेताओं के अध्यक्ष ने आकर एक दिन का समय मांग लिया और कहा कि हम लोग अपने सभी दुकानदारों को सूचित कर देंगे, साथ ही किसानों को भी बोल देंगे कि वो लोग भी पॉलीथीन में सब्जी ना लें। हल्द्वानी तहसील में इंदिरा नगर के दर्जनों लोगों ने तहसीलदार को ज्ञापन देते हुए ई डिस्ट्रिक्ट केंद्र में पर्याप्त स्टाफ तैनात करने की मांग की। तहसील में गंदगी, पीने का पानी और शौचालय की व्यवस्था को भी दुरुस्त करने के लिए कहा गया। इंदिरा नगर के दर्जनों लोगों ने तहसीलदार को शिकायत करते हुए कहा कि तहसील में गरीबों से नोटरी के नाम पर भी एराइज नवीज ज्यादा पैसे लेते हैं, जिससे कि गरीब फरियादियों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है।
इनकी कुछ मांगे हैं सफाई को लेके, टॉयलेट को लेके, आधार कार्ड, तो वो सब देखते हैं। नियमानुसार जो भी आवश्यक कार्रवाई होगी वो की जाएगी और शीघ्र अतिशीघ्र इनकी समस्या का निस्तारण किया जाएगा।
होली के मद्देनजर खाद्य विभाग द्वारा सतर्कता के चलते लालकुआं में कई किराना दुकानों पर छापेमारी की गई। आपको बता दें कि खाद्य विभाग द्वारा हर बार त्योहारों के अवसर पर मिठाई एवं किराना की दुकानों पर खाद्य वस्तुओं की जांच की जाती है, जिसके चलते गोला रोड स्थित दुकानों पर छापेमारी की गई। इस दौरान कटियार किराना स्टोर पर एक्सपायरी डेट का माल सेल काउंटर पर रखा पाया गया। साथ ही मौके पर लाइसेंस भी न होने पर फूड इंस्पेक्टर राकेश टमटा द्वारा सैंपल लेकर तथा लाइसेंस न होने पर चालान भी कर दिया गया।
होली के त्योहार को ध्यान में रखते हुए खाद्य सुरक्षा विभाग के द्वारा विगत कई दिनों से नैनीताल जिले के विभिन्न तहसीलों और क्षेत्रों में खाद्य पदार्थों में मिलावट को रोकने के लिए और गुणवत्ता युक्त खाद्य पदार्थ जन जन तक पहुंचे, इसके लिए अभियान चलाया जा रहा है। इसी के तहत आज लालकुआं तहसील में लालकुआं बाजार में विभाग की टीम पहुंची हुई है और यहाँ पे हमारे द्वारा जो किराना स्टोर हैं उन पे जो भी खाद्य पदार्थ बिक्री के लिए रखे गए हैं उनका निरीक्षण किया जा रहा है और संदेह के आधार पर नमूने जांच के लिए लिए जा रहे हैं।
कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी ने कोरोना का टीका लगवाया। उन्होंने दून मेडिकल कॉलेज चिकित्सालय स्थित टीकाकरण केंद्र पर कोविड उन्नीस वैक्सीन की पहली खुराक ली। इस दौरान उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि उनके ऊर्जावान नेतृत्व में देश कोरोना महामारी के विश्वव्यापी संकट के समय एक उदाहरण के तौर पर उभरा है।
नहीं, मैंने लोगों से अपील की है कि लोगों के मन में एक भय है कि साहब उसको लगाने से क्या होता है। मैं तो लगाने के बाद लोग आराम करते हैं, मैंने तो आराम भी नहीं किया। मैं लगातार सिर्फ आधा घंटा वहाँ पर बैठा लगातार घूम रहा हूँ, कुछ नहीं हो रहा है। तो लोग सब बिल्कुल सुरक्षित हैं लोग, क्योंकि कोरोना एक बार फिर फैल रहा है, इसलिए कोरोना का टीका सब लोग अवश्य लगाएं।
बढ़ती महंगाई और मुख्यमंत्री के महिलाओं के कपड़ों पर दिए गए बयान के विरोध में महिला कांग्रेसियों ने केंद्र और राज्य की बीजेपी सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। महिला कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष सरिता आर्य और उत्तराखंड प्रभारी परमिंदर कौर के नेतृत्व में ये प्रदर्शन किया गया। इस दौरान महिला कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष सरिता आर्य ने केंद्र और राज्य सरकार पर जमकर हमला करते हुए कहा कि बीजेपी के सत्ता में आने के बाद महंगाई लगातार बढ़ रही है, लेकिन दोनों ही सरकारें जनता की समस्याओं पर कोई ध्यान देती नजर नहीं आती हैं।
देखिए, हमने महंगाई को लेकर प्रदर्शन किया और माननीय मुख्यमंत्री जी जो यहाँ के उत्तराखंड के जो नए नए अभी बने हैं, उन्होंने हमारी बेटियों के ऊपर, हमारी महिलाओं के जो जीन्स के ऊपर तंज कसा, उसके ऊपर भी आज हम लोगों ने धरना प्रदर्शन किया। डबल इंजन की सरकार, यहाँ पर लोगों ने, जनता ने इनको वोट दिया कि डबल इंजन की सरकार आएगी तो महंगाई कम होगी और युवाओं को रोजगार मिलेगा, महिलाओं की रक्षा होगी, लेकिन यहाँ पर सब झूठा साबित हो रहा है।
उत्तराखंड की खबरों में बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए न्यूज़ वर्ल्ड इंडिया।